Hello friends, welcome back to the channel. स्वागत है आपका आपके फेवरेट चैनल IndoLogus में। आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे Film Awards 2022 से रिलेटेड टॉप एमसीक्यू को। इस वीडियो में कवर क्या करने वाले हैं, देखो जितने भी Awards फिल्म जगत से रिलेटेड हैं उन सभी को हम इस वीडियो में कवर करेंगे। कंप्लीट लिस्ट देखेंगे उनकी एंड साथ में एमसीक्यू को भी करेंगे। एंड आप सबको पता है प्रश्न जो है हमारे चैनल पे हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में मिलता है, तो वीडियो को अंत तक देखिए एंड पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं ग्रैमी अवार्ड जो हाल ही में मिला है। ग्रैमी अवार्ड जो ये मिलता है म्यूजिक इंडस्ट्री में आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट्स के लिए। कौन सा देश देता है? यूनाइटेड स्टेट्स देता है। इस Award को प्रेजेंट करता है the recording academy, याद रख सकते हैं। पहली बार ये Award दिया गया था 4 मई 1959 को। एंड रिसेंटली जो है 2022 में sixty fourth annual Grammy awards दिया गया है। एंड इसका आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो इसका आयोजन जो है वो हुआ है नेवादा के लास वेगास में। यह कहाँ पर है? यूएसए में ही है। एंड इस शहर में, इस जगह पे पहली बार ग्रैमी अवार्ड्स का आयोजन किया गया है। ये भी आप याद रख सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। बात कर लेते हैं विनर्स की। तो रिकॉर्ड ऑफ द ईयर की बात करें तो वो मिला है सिल्क सोनिक के लीव द डोर ओपन को। सॉन्ग ऑफ द ईयर मिला है सिल्क सोनिक के लीव द डोर ओपन को ही। एल्बम ऑफ द ईयर बना है वी आर जो कि है जॉन बैटिस्ट का। बेस्ट न्यू आर्टिस्ट बनी है Olivia Rodrigo. Best pop duo या फिर आप बोल सकते हैं ग्रुप परफॉर्मेंस का Award मिला है डोजा कैट और एस जेड ए को। बेस्ट पॉप वोकल एल्बम का Award मिला है यहाँ पर ओलिविया रॉड्रिगो को ही। तो यहाँ पर आप देख लेते हैं, देख लिया आप लोगों ने कंप्लीट लिस्ट ग्रैमी अवार्ड्स 2022 से रिलेटेड। अब आगे देखते हैं, यहाँ पर बात कर रहे हैं हम बाफ्टा Awards की। बाफ्टा Awards देखो ब्रिटेन का मोस्ट फेमस Film Award है। ब्रिटेन आप सबको पता होगा, उसके बाद उसका ही है Award. जिस तरह से अमेरिका ऑस्कर्स Award देता है उस तरह से ब्रिटेन जो है बाफ्टा Award देता है। बाफ्टा को हम ब्रिटिश एकेडमी Film Awards भी बोलते हैं। एंड यह Award देता कौन है? यह Award देता है British Academy of Film and Television Arts, जिसका पूरा नाम होता है, जिसका शॉर्ट में हम क्या बोलते हैं, बाफ्टा। एंड बाफ्टा का पूरा नाम होता है British Academy of Film and Television Arts. And यह एक एनुअल इवेंट है, हर साल आयोजित किया जाता है। पहली बार कब दिया गया था बाफ्टा Award? तो पहली बार दिया गया था 29 मई 1949 को। अब देखेंगे आगे हम 2022 से रिलेटेड टॉप एमसीक्यू को पहले कवर करेंगे, फिर लिस्ट देखेंगे। तो पूछा जा रहा है बाफ्टा Award 2022 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का Award किसे मिला? तो यहाँ पर बेस्ट फिल्म का Award मिला था the power of the dog को, याद रख सकते हैं। And the power of the dog को डायरेक्ट, डायरेक्टर कौन है इसकी? तो इसकी डायरेक्टर का नाम है जेन कैंपियन, याद रख सकते हो। यहाँ पर एच नहीं होगा, C A M P I O N होगा। एंड 2021 में बात करें तो बाफ्टा का बेस्ट Film Award मिला था नोमैडलैंड को, याद रख सकते हैं। ये 2021 का है। एंड 2022 का है the power of the dog. इसके बाद है बाफ्टा Award 2022 में उत्कृष्ट ब्रिटिश फिल्म यानी आउटस्टैंडिंग ब्रिटिश फिल्म का Award किसे मिला है? तो यह मिला है बेलफास्ट को, ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा।
इसके बाद देख लेते हैं बेस्ट डायरेक्टर का Award किसे मिला है बाफ्टा Award 2022 में। तो बेस्ट डायरेक्टर का Award मिला है जैन कैंपियन को ही। एंड इनकी कौन सी फिल्म थी? The power of the dog, याद रख सकते हैं, इनका नाम जरूर याद रखिए, यही नाम आपको आगे जो है ऑस्कर्स में भी देखने को मिलेंगे। तो एंड जैन कैंपियन जो है न्यूजीलैंड से हैं, याद रखिए। एंड बाफ्टा के 70 साल के इतिहास में यह तीसरी महिला बनी है जिन्हें बेस्ट डायरेक्टर का Award दिया गया है, ये भी याद रख सकते हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट है। इसके बाद देखते हैं बेस्ट एक्टर का Award किसे मिला है बाफ्टा Award 2022 में। तो बेस्ट एक्टर बने हैं will Smith, याद रखिएगा ये भी नाम, ये भी, ये नाम जो है आपको, ये भी नाम आपको जो आगे ऑस्कर्स Award में देखने को मिलेगा, तो will Smith का नाम जरूर याद रखिए। एंड किस फिल्म के लिए दिया गया इन्हें बेस्ट एक्टर का Award? तो किंग रिचर्ड के लिए इन्हें दिया गया है। इसके बाद है बेस्ट एक्ट्रेस Award पूछा जा रहा है बाफ्टा Awards 2022 में। तो बाफ्टा Award 2022 में बेस्ट एक्ट्रेस का Award मिला है जोआना स्कलन को, याद रख सकते हैं। एंड जोआना स्कलन की मूवी है आफ्टर लव, ये भी याद रखिएगा। इसके बाद देख लेते हैं यहाँ पे टोटल लिस्ट देख लो एक बार, जो सेवेंटी फिफ्थ जो अभी बाफ्टा Awards दिए गए हैं 2022 में उसकी लिस्ट है यहाँ पे। तो बेस्ट फिल्म आपको बताया मैंने the power of the dog, best actor का Award मिला जेन कैंपियन को the power of the dog movie के लिए ही। Best actress in leading role यह मिला है जोआना स्कलन को आफ्टर लव मूवी के लिए। Best actor in leading role की बात करें तो मिला है will Smith को किंग रिचर्ड के लिए। आउटस्टैंडिंग ब्रिटिश फिल्म मिला है बेलफास्ट को। And best film not in the English language यह मिला है ड्राइव my car को, जो कि जापान की एक मूवी है, याद रख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं बाफ्टा की फुल फॉर्म लिखी गई है एंड कहाँ पर आयोजित किया गया वो लिखा हुआ है, ठीक है। चलो अब आगे देख लेते हैं ऑस्कर्स को, ये जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ऑस्कर से सवाल जरूर आते हैं एग्जाम्स में। तो बात करें ऑस्कर्स की तो अभी 2022 में नाइन्टी फोर्थ अकेडमी Awards दिए गए हैं। आप सबको पता होगा अकेडमी Awards को ही हम ऑस्कर्स के नाम से जानते हैं, याद रखिएगा। तो नाइन्टी फोर्थ अकेडमी Awards जो है इसका आयोजन कहाँ पर हुआ? तो यूएसए के लॉस एंजलिस के यहाँ पर एक डॉल्बी थिएटर है, वहीं पर ये आयोजित हुआ है, याद रख सकते हैं। तीन होस्ट थे इसके, रेगिना हॉल, एमी शूमर, फिर एक वांडा सिकस, तो ये दोनों ने होस्ट किया इसको। एंड ये Award किस लिए दिया जाता है? अगर आप अमेरिकन या फिर इंटरनेशनल फिल्म इंडस्ट्री में बहुत अच्छा प्रदर्शन करते हैं उसके लिए ऑस्कर्स का Award दिया जाता है। कंट्री की बात करें तो अगेन यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स है, याद रखिएगा। ग्रैमी Awards में हमने देखा वो भी यूनाइटेड स्टेट्स ही देता है। फिर बाफ्टा था वो देता है ब्रिटेन, ये आ गया ऑस्कर जो देता है यूनाइटेड स्टेट्स। पहली बार कब दिया गया था यह Award? पहली बार दिया गया था 16 मई 1929 को। एंड इस Award को प्रेजेंट कौन करता है? तो वो है academy of motion picture arts and science, याद रख सकते हैं। आगे प्रश्न करते हैं फिर लिस्ट देखेंगे। ऑस्कर Award 2022 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का Award किसे मिला है? तो बेस्ट फिल्म का Award मिला है यहाँ पर कोडा को, याद रखिएगा कोडा को बेस्ट फिल्म का Award मिला है, ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा। कोडा को, कोडा की बात करें तो यहाँ इसके राइटर और डायरेक्टर कौन है? वो है सियान हैडर, याद रख सकते हैं। ये तो हुआ 2022 की बेस्ट फिल्म कोडा। अच्छा, वर्ष 2021 की बेस्ट फिल्म का Award किसे मिला था? वो मिला था नोमैडलैंड को, याद रख लीजिएगा। अभी जो एग्जाम्स हो रहे हैं उसमें पुराने वाले भी पूछ सकते हैं, तो याद रखना है।
इसके बाद देखो सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का Award किसे मिला है? Best director academy awards 2022 2022 बोलिए या फिर ऑस्कर Award 2022 बोलिए, वो मिला है जैन कैंपियन को। एंड यही नाम आपने बाफ्टा में भी देखा होगा जहाँ पर इन्हें बेस्ट डायरेक्टर का Award मिला था, एंड ऑस्कर्स में भी जैन कैंपियन को ही मिला है, याद रखिएगा। एंड इनकी मूवी कौन सी है? The power of the dog. And ये कहाँ से है? न्यूजीलैंड से। इसके बाद देखिए ऑस्कर Award 2022 में सर्वश्रेष्ठ एक्टर का Award किसे मिला है? तो यह मिला है will Smith को ही। बाफ्टा में ही, बाफ्टा में भी इन्हें ही मिला था, ऑस्कर में भी बेस्ट एक्टर का Award इन्हें ही मिला है। एंड इनकी मूवी कौन सी है? King Richard. इसके बाद देखो सर्वश्रेष्ठ एक्ट्रेस यानी बेस्ट एक्ट्रेस का Award पूछा जा रहा है ऑस्कर्स Award 2022 में, तो यहाँ पर हैं जेसिका चस्टेन, ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा। जेसिका चस्टेन को बेस्ट एक्ट्रेस का Award मिला है ऑस्कर Award 2022 में। एंड यहाँ पे बात करें तो इनकी मूवी का नाम है the eyes of Tammy Faye, याद रख सकते हो। यहाँ पर आप उनको तस्वीर में भी देख सकते हैं। इसके बाद देख लेते हैं लिस्ट। तो बेस्ट फिल्म का Award, Award की बात करें नाइन्टी फोर्थ अकेडमी Award 2022 में, तो बेस्ट फिल्म का Award मिला है कोडा को, जिसे हम चाइल्ड ऑफ डेफ अडल्ट भी बोलते हैं। बेस्ट एक्टर का Award मिला है will Smith को, किस मूवी के लिए? किंग रिचर्ड के लिए। एंड will Smith के जो है करियर का यह पहला ऑस्कर Award है, याद रख सकते हैं। बेस्ट एक्ट्रेस का Award मिला जेसिका चस्टेन को the eyes of Tammy Faye के लिए। बेस्ट एक्टर का Award मिला जेन कैंपियन को the power of the dog के लिए। Best supporting actor Troy Kotsur CODA के लिए। Best supporting actress Ariana DeBose West Side Story के लिए। ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, खास करके आपको best film, best actor, best actress and best director का Award याद रखना है, जितने भी Film Awards हैं उन सब में, ठीक है। आगे यहाँ पर लिस्ट देख लो, ये भी आप पढ़ सकते हैं जानकारी के लिए, इनसे प्रश्न आएंगे नहीं वैसे। चलो अब आगे देख लेते हैं। यहाँ पर हम बात करते हैं Dada Saheb Phalke international film festival awards की। प्रश्न में पूछा जा रहा है Dada Saheb Phalke international film festival awards 2022 में किस फिल्म ने फिल्म ऑफ the year का पुरस्कार जीता है? एक बेस्ट फिल्म का Award मिलता है, एक मिलता है फिल्म ऑफ the year का पुरस्कार। तो फिल्म ऑफ the year का पुरस्कार यहाँ पर मिला है पुष्पा the rise को, याद रख सकते हो, बहुत मूवी खबर में रही थी ये। ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा। इसके बाद दूसरा प्रश्न पूछा जा रहा है सर्वश्रेष्ठ फिल्म यानी बेस्ट फिल्म का Award किसे मिला Dada Saheb Phalke international film festival awards 2022 में? तो सर्वश्रेष्ठ फिल्म का Award मिला शेरशाह को and film of the year का Award मिला है पुष्पा the rise को, याद रख सकते हैं, दोनों अलग अलग Awards हैं। ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा, शेरशाह सर्वश्रेष्ठ फिल्म। यहाँ पे लिस्ट देख लेते हैं एक बार Dada Saheb Phalke international film festival award 2022 की। Film of the year award मिला है पुष्पा the rise को, बेस्ट फिल्म Award मिला है शेरशाह को, बेस्ट एक्टर का Award मिला है रणवीर सिंह को इनकी मूवी 83 के लिए, बेस्ट एक्ट्रेस का Award मिला है कृति सेनन को, इनकी फिल्म है मिमी उसके लिए। क्रिटिक्स बेस्ट एक्टर का Award मिला है सिद्धार्थ मल्होत्रा को, क्रिटिक्स बेस्ट एक्ट्रेस का Award मिला है कियारा आडवाणी को, बेस्ट वेब सीरीज Award मिला है कैंडी को। एंड अब बात करें वेब सीरीज में बेस्ट एक्टर का Award मिला है मनोज वाजपेयी को the family man 2 के लिए। एंड बेस्ट एक्ट्रेस का Award मिला है इन वेब सीरीज, वह मिला है रवीना टंडन को इनके अरण्य के लिए, अरण्य के लिए, ठीक है।
आगे देखते हैं, अगला Award है यहाँ पर हमारा international film festival of India awards, ठीक है। बात करें इसकी स्थापना की तो वो हुआ था 1952 में एंड यह एनुअली आयोजित किया जाता है हमारे गोवा में, याद रख सकते हो हर साल गोवा में आयोजित किया जाता है ये। एंड ये जो फिल्म फेस्टिवल जो है ये इसे कंडक्ट कर किया जाता है jointly by the directorate of film festival, जो कि किस मिनिस्ट्री के अंडर आती है, ministry of information and broadcasting and साथ में स्टेट गवर्नमेंट ऑफ गोवा भी, दोनों मिलकर इसको आयोजित करते हैं। एंड अनुराग ठाकुर जो है करंट में हमारे मिनिस्टर हैं इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग के, याद रख सकते हैं। और यहाँ पे देख लो fifty second international film festival of India की बात कर लेते हैं तो कुछ इंपॉर्टेंट Awards हैं, जैसे कि गोल्डन पीकॉक Award क्या है, किन्हें दिया गया वो देख लो। तो गोल्डन पीकॉक Award मिला है जिसे बेस्ट Film Award भी बोलते हैं, यह मिला है रिंग वंडरिंग को, जिसके डायरेक्टर हैं मसाकाजू कानेको, जो कि जापान से हैं, ठीक है। ओपनिंग फिल्म रही थी इस फेस्टिवल की the king of the the king of all the world, जो कि किसकी फिल्म है, कार्लोस सौरा की। क्लोजिंग फिल्म रही थी इस फेस्टिवल की अ हीरो, जिसे बनाया असगर फरहाद ने। Satyajit Ray life time achievement award मिला है मार्टिन स्कॉर्सेस और इस्टवान सब सजाबो को, याद रख सकते हो ये इंपॉर्टेंट Awards हैं, Satyajit Ray life time achievement award. And इसके बाद देखो एक और Award है Indian film personality of the year award, यह दिया गया है हेमा मालिनी एंड उनके साथ प्रसून जोशी को। तो ये सारे इंपॉर्टेंट हैं और जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको ही मैंने सिर्फ कवर कराया है, ठीक है। इसके बाद देखो I C F T UNESCO Gandhi medal दिया गया है मोहम्मद साले हरून को, याद रख सकते हैं। एंड पीडीएफ के लिए आपको मैंने बताया टेलीग्राम चैनल से जो आप जो है पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद देख लेते हैं थोड़ा सा sixty six Filmfare awards के बारे में। पूछा जा रहा है छियासठवें Filmfare Award में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का Award किसे दिया गया है? तो बेस्ट एक्टर का Award मिला है sixty six Filmfare awards में इरफान खान को। इनकी मूवी एक थी अंग्रेजी मीडियम, उसके लिए इरफान खान को जो है बेस्ट एक्टर का Award मिला था sixty six Filmfare awards में। एंड इरफान खान आप सबको पता है वो हमारे बीच नहीं रहे हैं। चलो आगे देखो, अगला पुरस्कार है, यहाँ पे पूछा जा रहा है बेस्ट एक्ट्रेस का Award किसे दिया गया था sixty six Filmfare awards में? तो बेस्ट एक्ट्रेस का Award मिला था तापसी पन्नू को, याद रख सकते हो इनकी थप्पड़ मूवी के लिए। तो ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा, यहाँ पर आप उनका तस्वीर में भी देख सकते हैं तापसी पन्नू को। आगे है यहाँ पर list complete sixty six Filmfare award जो कि 2021 में दिया गया। पहली बार कब दिया गया था Filmfare Award? पहली बार दिया गया था 1954 में 21 मार्च को, ठीक है।
बेस्ट Film award मिला है थप्पड़ मूवी को। बेस्ट एक्टर की बात करें इन लीडिंग रोल मेल में तो वो मिला इरफान खान को अंग्रेजी मीडियम के लिए। Best actor in leading role female में बात करें तो वो मिला तापसी पन्नू को थप्पड़ के लिए। बेस्ट डायरेक्टर का Award यहाँ पे दिया गया ओम राउत को Tanhaji the unsung warrior movie के लिए। Best actor in a supporting role male की बात करें तो सैफ अली खान को। सपोर्टिंग रोल में अगर फीमेल की बात करें तो मिला है फारूक जफर को गुलाबो सिताबो के लिए। Critics best actor in leading role की बात करें मेल में तो यह मिला है अमिताभ बच्चन जी को गुलाबो सिताबो के लिए। एंड यहीं पे एक लाइफ टाइम अचीवमेंट Award दिया गया था जो कि मिला है इरफान खान को, याद रख सकते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके बाद देखो आ गया हमारा sixty seventh national film awards. तो यहाँ पे बात करते हैं, प्रश्न में पूछा जा रहा है सड़सठवें राष्ट्रीय Film पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता यानी बेस्ट एक्टर का Award से किसे सम्मानित किया गया? तो यहाँ पे दो लोगों को यह Award दिया गया था, एक तो है धनुष एंड दूसरे मनोज वाजपेयी। तो इन दोनों को साथ में Award दिया गया है। तो ऑप्शन डी हमारा सही हो जाएगा, ए एंड बी बोथ यहाँ पे कर लेना, ठीक है। चलो ऑप्शन डी हमारा सही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मनोज वाजपेयी हैं एंड ये धनुष, एंड इन्हें Award कौन दे रहे हैं तो हमारे देश के वाइस प्रेसिडेंट हैं एम वेंकैया नायडू जी, याद रख सकते हैं। यहाँ पे देखो बेस्ट एक्ट्रेस का Award किसे मिला है sixty seventh national film awards में, वो पूछा जा रहा है। तो बेस्ट एक्ट्रेस का Award यहाँ पर मिल रहा था कंगना रनौत को, याद रख लीजिएगा। आगे देख लेते हैं कंप्लीट लिस्ट है यहाँ में, हम यहाँ पे यहाँ पर देखो sixty seventh national film awards 2021 की बात कर रहे हैं यहाँ पर हम। पहली बार यह Award कब दिया गया था National Film Awards? तो पहली बार दिया गया था 10 अक्टूबर 1954 में। 2021 में जो दिया गया sixty seventh national film awards उसकी बात कर लेते हैं। तो बेस्ट हिंदी फिल्म का Award मिला यहाँ पे छिछोरे मूवी को। बेस्ट फीचर फिल्म का Award मिला है Marakkar lion of the Arabian sea को। बेस्ट नॉन फीचर फिल्म का Award मिला है an engineer dream. Best actress की बात करें तो मिला है कंगना रनौत को, इनकी मूवी मणिकर्णिका और साथ में जो पंगा मूवी में इन्होंने काम किया था उसके लिए। बेस्ट एक्टर दो लोगों को मिला है, मनोज वाजपेयी को मिला है भोंसले मूवी के लिए एंड धनुष को मिला है असुरन मूवी के लिए, याद रख सकते हैं। एंड एक्टर जो हमारे रजनीकांत जो हैं उनको यहीं पर फिफ्टी फर्स्ट यानी इक्यावनवा दादा साहेब फाल्के Award से सम्मानित किया गया था, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे जरूर याद रखिए। रजनीकांत को फिफ्टी फर्स्ट दादा साहेब फाल्के Award से सम्मानित किया जा चुका है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching video, thank you so much.